नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल Hindurituals2023 पर। आज हम सुनने जा रहे हैं Mahashivratri. शिवरात्रि की अद्भुत महिमा हमारे शास्त्रों में वर्णित है। शिवरात्रि की महिमा चाहे आप वैष्णव भक्त हो या शक्ति के उपासक हो, शिवरात्रि व्रत सभी को अवश्य करना ही चाहिए। शिवरात्रि की महिमा शिव पुराण के विद्वेश्वर संहिता के अनुसार सबसे पहले शिवरात्रि पर शिव पूजन ब्रह्मा जी और विष्णु जी ने किया, इसलिए शिव जी ने इस तिथि को वरदान दिया कि यह परम पवित्र होगी और मुझे ये तिथि सबसे अधिक प्रिय होनी। शिव जी कहते हैं कि एक वर्ष तक निरंतर मेरी पूजा करने पर जो फल मिलता है वह सारा केवल महाशिवरात्रि को मेरा पूजन करने से मनुष्य तत्काल, इसलिए शिव जी ने इस तिथि को वरदान दिया कि यह परम पवित्र होगी और मुझे ये तिथि सबसे अधिक प्रिय होगी। शिव जी कहते हैं कि एक वर्ष तक निरंतर मेरी पूजा करने पर जो फल मिलता है वह सारा केवल महाशिवरात्रि को मेरा पूजन करने से मनुष्य तत्काल प्राप्त कर लेता है। इस श्लोक के अनुसार शिव जी कहते हैं कि मैं शिवरात्रि तिथि पर न तो स्नान, न वस्त्रों, न धूप, न पूजा, न पुष्पों से उतना प्रसन्न होता हूँ जितना उपवास करने से होता हूँ। ब्रह्म वैवर्त पुराण के अनुसार एकादशी को अन्न खाने से पाप लगता है, लेकिन महाशिवरात्रि पर अन्न खाने से दुगुना पाप लगता है। स्कंद पुराण में आता है कि शिवरात्रि व्रत सर्वश्रेष्ठ है, इससे बढ़कर श्रेष्ठ कुछ नहीं है। जो जीव इस रात्रि में त्रिभुवनपति भगवान महादेव की भक्तिपूर्वक पूजा नहीं करता वह अवश्य सहस्त्र वर्षों नहीं करता तक जन्म चक्रों में घूमता रहता है। इस श्लोक के अनुसार चाहे सागर सूख जाए, हिमालय भी क्षय को प्राप्त हो जाए, विंध्या आदि पर्वत भी विचलित हो जाए, पर शिव व्रत कभी निष्फल नहीं हो सकता। ओम नमः शिवाय। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल Hindurituals2023 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं आने वाले व्रत वीडियो के लिए।